One this is Rachit Samyal. तो गाइस आज हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट आपके JKSSB examination point of view से और आपके PSC examination point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं रिगार्डिंग दी गोल्स, और गोल्स को स्टडी करने के लिए आपको वीडियो, वीडियो के एंड में मैं आपको ट्रिक भी बताऊँगा जिस, जिसके थ्रू आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी इन Sustainable Development Goals को अंडरस्टैंड करने में। तो आइए इसके बारे में स्टडी करते हैं। Let's start. अब देखिए, देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट है क्या। देखिए आज की जनरेशन, जो हम प्रेजेंट जनरेशन है, हमें मदर नेचर ने काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज प्रोवाइड किए हैं और इस, इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके हम अपनी डेवलपमेंट कर रहे हैं, अपनी नीड्स को पूरा कर रहे हैं और नेशन अपनी जीडीपी को ग्रो करवा रहे हैं। अब देखिए जीडीपी को ग्रो करवाने के लिए हर किसी को रिसोर्सेज की ज़रूरत है, तो हम रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। और आज के टाइम पे हम अपनी जीडीपी के पीछे इतनी स्ट्रांगली टिल्टेड हैं कि हम अपने मदर नेचर ने जो हमें रिसोर्सेज दिए हैं हम उनको काफ़ी रैपिडली उसको डिप्लीट किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से ये प्रोडिक्शन की गई है कि आने वाले फ्यूचर में ये रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होंगे हमारी फ्यूचर जनरेशन को, और फ्यूचर जनरेशन अपनी नीड्स को पूरा नहीं कर पाएगी। तो इसी चीज़ को देखते हुए सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट सामने आया। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या कहा जाता है कि आज की जनरेशन अपनी नीड्स को पूरा करे, अपनी डेवलपमेंट करवाए, बट साथ में उसको ये भी कंसीडर करना है, ध्यान में रखना है कि वो इतने सफिशिएंट रिसोर्सेज हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए छोड़ के जाए ताकि वो भी अपनी नीड्स को पूरा कर सकें। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट है कि आप अपनी ज़रूरतें तो आज पूरी कर रहे हैं, बट अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए भी सफिशिएंट रिसोर्सेज छोड़ के जा रहे हैं ताकि वो भी अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट करवा सके। जो उसकी मोस्ट एक्सेप्टेड डेफिनेशन है वो ब्रंटलैंड कमीशन में दी गई थी। देखिए ब्रंटलैंड कमीशन यूनाइटेड नेशन ने एस्टैब्लिश की थी, that is in the 1983, और 1983 में ये कमीशन एस्टैब्लिश की गई ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कॉन्सेप्ट को स्टडी किया जाए। तो इसने 1987 में अपनी रिपोर्ट सामने रखी, that is our common future. और इस कॉमन फ्यूचर, कॉमन फ्यूचर में इसने कुछ कोर एलिमेंट्स के बारे में बात की है। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट में बेसिकली तीन कोर एलिमेंट्स हैं। एक है इकोनॉमिक ग्रोथ, में हर हर किसी को अपनी ग्रोथ चाहिए, हर कोई चाहता है ग्रोथ होनी चाहिए, बट साथ में ये भी कंसीडर करना है कि ग्रोथ के चक्कर में ऐसा ना हो कि डिस्पैरिटी बढ़े, कि कुछ सेक्शन ऑफ पीपल ग्रो करते जाएँ और कुछ सेक्शन ऑफ पीपल गरीब ही रहें। तो यहाँ पे हमें सोशल इंक्लूजन चाहिए, मीन्स हर किसी की ग्रोथ होनी चाहिए, इनइक्वालिटी खत्म होनी चाहिए। साथ में हमें ये भी कंसीडर करना है कि इन दोनों के चक्कर में हम अपने इन्वायरमेंट को हार्म ना कर दें, मीन्स इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन भी इसका मेन फोकस है। तो मीन्स जो ऑब्जेक्टिव है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, that is to harmonise all of them. इन तीनों को हार्मोनाइज करना, इन तीनों के बीच में एक लिंक एस्टैब्लिश करना ताकि एक की वजह से दूसरा हार्म ना हो। अब देखिए कुछ कोर एलिमेंट्स हैं इसके। अब देखिए कुछ कोर एलिमेंट्स हैं। देखिए फर्स्ट एलिमेंट है that is economic sustainability. Economic sustainability main एक एलिमेंट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, और इसका मेन फोकस है, जैसे आप जानते हैं हमारी मदर अर्थ ने हमारी धरती पर रिसोर्सेज दिए हैं हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके हम अपनी ग्रोथ कर रहे हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहे हैं। अब ऐसा ना हो कि दुनिया के किसी भी कोने में अगर कोई रिसोर्स है कि कोई एक कंट्री आके, कोई एक रीजन, एक तरह के लोग, एक कम्युनिटी के लोग, एक कल्चर के लोग उनका इस्तेमाल करके अपनी ग्रोथ कर रहे हैं और बाकी सबको डिप्राइव कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मीन सबकी इकोनॉमिक, इक्वल इकोनॉमिक ग्रोथ होनी चाहिए।
मदर नेचर ने ये जो रिसोर्सेज दिए हैं इस पर सबका हक है, मीन्स ये वेल्थ है और ये वेल्थ सबको मिलनी चाहिए, बट साथ में ये भी कंसीडर ध्यान में रखना है कि ये इन्वायरमेंट हार्म ना हो। साथ में ये जो इन रिसोर्सेज की इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए। और इन दोनों के थ्रू हमारा मेन मकसद क्या है, इस फर्स्ट एलिमेंट का मेन फोकस एरिया क्या है, that is eradicating the poverty. गरीबी हट, हटानी चाहिए, गरीबी हटाना मेन फोकस है इन इस इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी का। सेकंड कॉन्सेप्ट आता है, एलिमेंट आता है सोशल सस्टेनेबिलिटी। सोशल सस्टेनेबिलिटी का मेन मकसद क्या है, देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ की वजह से, इन रिसोर्सेज की डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से ऐसा हम चाहते हैं कि ये जो अपॉर्चुनिटी जनरेट हो रही है, ये जो अपॉर्चुनिटी जनरेट हो रही है, ये हर तरह के लोग, हर पीप, हर तरह के लोग, हर कल्चर के लोग, हर कम्युनिटी के लोग, हर जेंडर के लोग इन अपॉर्चुनिटीज़ का, इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करें, इन अपॉर्चुनिटीज़ का इस्तेमाल करें अपने आप, अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए। तो मीन्स इस सोशल सस्टेनेबिलिटी का main focus area that is gender equality. Means जो अपॉर्चुनिटीज़ मेल्स के लिए जनरेट हो रही हैं वही फीमेल्स के लिए होनी चाहिए। जो अपॉर्चुनिटीज़ एक कम्युनिटी के लोगों के लिए हो रही हैं दूसरों को भी सेम इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए, उनकी भी नीड्स पूरी होनी चाहिए। तो this is what the main focus area of the social sustainability. Next concept इसके अंदर नेक्स्ट एलिमेंट आता है that is the environmental sustainability. देखिए इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी का मेन मकसद क्या है, ये रिसोर्सेज हैं, ये रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, ये रिप्लेनिश होने में इनको काफ़ी हज़ारों करोड़ों साल लग सकते हैं, लाखों साल लग सकते हैं। तो इनके मिसयूज़ को हमें प्रिवेंट करना है, that is the focus area. Environment को कंजर्व करना है ताकि हमारी फ्यूचर जनरेशन भी इस इन्वायरमेंट से कुछ फ़ायदे ड्राइव कर सकें। आप जानते हैं आज हमारी, आज हम जो रिसोर्सेज का इस्तेमाल करें ये नॉन रिन्यूएबल है, मीन्स जो पेट्रोल डीजल कोल आप ये इस्तेमाल कर रहे हैं ये नॉन रिन्यूएबल है, ये ख़त्म हो जाएंगे तो इनको बनने में हज़ारों लाखों करोड़ों साल लग सकते हैं। तो आज के टाइम पे हमें अपनी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए हमें कंटिन्यूस सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए। तो इसी चीज़ की वजह से ये जो इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है इसका मेन फोकस एरिया है कि हमें रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में हमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। साथ में आप ये भी जानते हैं, देखिए रिन्यूएबल एनर्जी क्या है, सोलर एनर्जी होगी, ठीक है, सनलाइट तो हमें थ्रू आउट द ईयर मिल रही है, थ्रू आउट द लाइफ टाइम हम देख रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि कभी सनलाइट हो ना, सनलाइट हमें मिल रही है, विंड, विंड रहती है, biomass through out the life हम देख रहे हैं, बायोमास हमें अवेलेबल है, तो इन्हीं का इस्तेमाल करते हुए हम एनर्जी जनरेट कर सकें। नेक्स्ट आप जानते हैं इंसान का सेवेंटी परसेंट हिस्सा पानी से बना हुआ है, इवन धरती के सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा हिस्सा पानी के अंदर कवर है। Means water is a, what is the most important component on the earth. और अगर वाटर ना हो तो लाइफ फॉर्म भी पॉसिबल नहीं है। देखिए आज आप देखते हैं कि आज जो स्पेस के सेक्टर में जो रिसर्च हो रही है वो ये इसी चीज़ को लेके हो रही है कि वाटर देखना है, जहाँ पे वाटर होगा वहाँ पे लाइफ फॉर्म हो सकती है। आप जानते हैं आज से Thirty eight hundred million years ago जो लाइफ फॉर्म सबसे पहले जनरेट हुई थी that is in the water. तो मीन्स वाटर को सेव करना है कि water is very essential for the life, तो वाटर को सेव करना इसका मेन फोकस है। एंड इवन जो हमारी मोबिलिटी, हमारे जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो भी सस्टेनेबल होने चाहिए। मीन्स हम रिसोर्सेज का, आज हम रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने ट्रांसपोर्ट के लिए, पेट्रोल डीजल इनका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये आने वाले टाइम पे ख़त्म होंगे तो हमारे ट्रांसपोर्ट पे कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आज के टाइम पे हम अपने ये जो ट्रांसपोर्ट है इसको हम सस्टेनेबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल का इस्तेमाल कर रहे हैं, बाकी किसी बाकी हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये कुछ इनिशिएटिव हैं जिसके थ्रू हम चाहते हैं कि हमारा जो मोबिलिटी है वो भी सस्टेनेबल हो सके। देखिए ग्लोबल कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए हैं रिगार्डिंग सस्टेनेबल डेवलपमेंट, और वो इस तरह से हैं कि फर्स्ट स्टेप जो देखा, फर्स्ट स्टेप लिया गया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ, जिसमें बात की गई थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, बट क्लियर बात नहीं थी, that was in the Stockholm conference 1972 में। आप इसके बाद जानते हैं 83 में कन्वेंशन, 83 में यूनाइटेड नेशन ने ब्रंटलैंड कमीशन बनाई और 87 में ब्रंटलैंड कमीशन ने अपनी रिपोर्ट रखी सामने, अवर कॉमन फ्यूचर। इसी रिपोर्ट की वजह से दुनिया की कंट्रीज़ को ये रियलाइज़ हुआ कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे फोकस करना चाहिए। तो इसी चीज़ को देखते हुए अर्थ समिट रखा गया, समिट मीन्स मीटिंग रखी गई जहाँ पे दुनिया की सारी कंट्रीज आके उन्होंने डिसाइड किया कि हमें करना क्या है, कैसे हमें डेवलपमेंट हमारी सस्टेनेबल होनी चाहिए। और जो मीटिंग हुई थी that is in the Rio de Janeiro, और ये ब्राज़ील में है। इसके बाद और ज़्यादा कन्वेंशंस हुए हैं, प्रोटोकॉल्स हुए हैं जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे फोकस करते हैं, जैसे क्योटो प्रोटोकॉल एनवायरनमेंट को बचाने के लिए, वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड लाइफ और प्लांट्स को बचाने के लिए इनका जो ट्रेड होता है जिसकी वजह से ये एंडेंजर्ड हो रहे हैं, खतरे में आ रहे हैं एनिमल्स और प्लांट्स, इनको बचाने के लिए कन्वेंशन हुई थी साइट्स कन्वेंशन 1973 में। ओजोन डिप्लीट हो रही थी, इसको लेके कन्वेंशन हुई, क्योंकि ओजोन ओजोन हमारे, हमारी अर्थ को प्रोटेक्ट करता है from the harmful UV rays. अगर ओजोन नहीं होगी तो कैंसर के चांसेस बढ़ जाएंगे, तो इसको लेते हुए, ले, देखते हुए वियना कन्वेंशन हुई। तो जो सब्सटेंस ओजोन को डिप्लीट कर रहे थे उसको बैन लगाने के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुई 87 में। जो आज डेजर्टिफिकेशन हो रही है, सूखा पड़ रहा है, हर जगह सूख, सूखे, सूखते जा रही हैं, उसको कंट्रोल करने के लिए United Nation convention to combat desertification हुई। ये डिसाइड किया गया कि हमें डेजर्टिफिकेशन को रोकना है। टाइगर्स की पॉपुलेशन खत्म हो रही थी, कम हो रही थी, उसको रोकने के लिए ग्लोबल टाइगर फोरम बनाया गया 1983 में। और अभी रिसेंट का जो कॉन्फ्रेंस हुई थी that is agreement हुआ, that is Paris agreement, जिसमें ये डिसाइड किया कि हमें धरती के टेम्परेचर को कुछ पर्टिकुलर लिमिट से 1.5 डिग्री से ऊपर नहीं जाने देना है। तो ये एग्रीमेंट कुछ एक, ये कुछ स्टेप्स हैं टुवर्ड्स the sustainable development. अब देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट में है क्या। देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कुछ गोल्स के बारे में बात की है, उसके 17 गोल्स हैं और इसके 169 टारगेट हैं। और ये और ये डेडलाइन रखी गई है कि हमें इसको 2030 तक इसको अचीव करना है। 2030 का एक्शन प्लान बनाया गया है, 2030 का एक्शन प्लान बनाया गया है जिसके अंदर ये डिसाइड किया गया कि हमें इन गोल्स को अचीव करना ही करना है। अब देखिए अचीव करने का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि हर कंट्री के ऊपर ये लीगल बाइंडिंग है कि अगर कोई कंट्री गोल्स को अचीव नहीं करती उसके ऊपर पनिशमेंट लगेगी, ऐसा नहीं है। ये लीगल बाइंडिंग गोल्स नहीं है। यहाँ पे क्या कहा गया है, कुछ गोल्स के बारे में मेंशन किया गया है यहाँ पे कि अगर कोई कंट्री गोल्स को अचीव नहीं कर पाती है because of its economic position, because of any other condition factor, तो उनको हम फोर्स नहीं कर सकते ये गोल्स को अचीव करने के लिए। लेकिन कुछ गोल्स तो सेट किए गए हैं। आप देखिए कुछ गोल्स क्या हैं। फर्स्ट गोल है that is no poverty, second zero hunger, then good health and wellbeing, quality education, gender equality, clean water and sanitation, affordable and clean energy, decent work and economic growth, industry innovation and infrastructure, reduce inequality, sustainable cities and communities, responsible consumption and production, climate action, wa-, life below water, life on land, peace, justice and strong institutions, partnership for goals. तो देखिए आपके एग्जामिनेशन में ये जो Sustainable Development Goals हैं 17, इन्हीं में से कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 क्या है, 3 क्या है, 11 क्या है, 14 क्या है, इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। तो इनको याद करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। इस ट्रिक को आपको इस तरह से याद रखना है। सुनिए, देखो आपको इस ट्रिक को याद रखना है। देखिए ये ट्रिक्स आपको हज़ारों मिलेंगी, मुश्किल भी होंगी, कुछ ईजी भी होंगी। जो जिस ट्रिक ने मुझे हेल्प की है अंडरस्टैंड करने में ये गोल्स को, उसके बारे में आपको बताता हूँ। आपको एक स्टोरी फॉर्म करनी है, स्टोरी आपको याद रखनी है। देखिए सपोज करो कि एक आदमी बहुत गरीब है, मीन्स गरीब, गरीब, गरीबी का मतलब क्या है, पॉवर्टी। तो गोल्स का मेन मकसद क्या है, गोल्स का मेन मकसद क्या है, इन चीज़ों को काउंटर करना। मीन्स एक आदमी बहुत गरीब है, मीन्स फर्स्ट इज पॉवर्टी। उसके घर पे भुखमरी है, भुखमरी मीन्स खाना नहीं है, मीन्स हमें हंगर को ख़त्म करना है। उसकी बीवी और उसकी माँ दोनों बीमार हैं, मीन्स गुड हेल्थ और वेलबींग नहीं है। इससे, इस गरीबी की वजह से उसके बच्चे स्कूल भी नहीं जा सकते, मीन्स क्वालिटी एजुकेशन उनको नहीं मिल रही है। Then उसके घर पर फैमिली मेम्बर्स, उसके फैमिली मेम्बर बहुत ज़्यादा हैं, मीन्स बहुत ज़्यादा फैमिली मेम्बर, 10 लोगों का परिवार है, और उस 10 लोगों के परिवार में इक्वल प्रोपोर्शन है मेल और फीमेल का, 5 मेल हैं तो 5 फीमेल हैं। देखिए जेंडर इक्वालिटी का मतलब होता है जो अपॉर्चुनिटीज़ मेल को मिल रही है वही फीमेल को मिल रही है। बट यहाँ पे मैंने आपको इस एग्जांपल से ये शो करने की बात की है इक्वालिटी। मीन जब आप सोचो सुनोगे कि मेल और फीमेल, आप ऐसे भी कह सकती हैं कि उसके परिवार में जितने मेल्स हैं उतने फीमेल और सब काम कर रहे हैं, मीन्स जेंडर इक्वालिटी है, ताकि वो अपने आप को, अपनी कंडीशन को सुधार सकें।
तो आपको इसमें इसमें फिफ्थ गोल को इसी तरह से याद रखना है कि अगर आप उसके घर पर जाओगे तो आप देखोगे उसके घर में बहुत ज़्यादा फैमिली मेंबर्स हैं, इसमें इक्वल मेल और इक्वल फीमेल है। तो मीन्स यहाँ पे इक्वलिटी की जो मैं बात कर रहा हूँ ना, ये आपको एक तरह का इंडिकेट कर देगा कि मीन्स इक्वलिटी है, जेंडर इक्वलिटी, मेल और फीमेल जेंडर इक्वलिटी। अब देखिए नेक्स्ट है, अगर उसके घर पे जाओगे तो ना ही आपको साफ पानी, ना ही उसके पास साफ पानी, पीने का पानी मिलेगा और ना ही उसके घर पे आपको साफ सफाई दिखेगी। मीन्स क्लीन वाटर और सैनिटेशन की प्रॉब्लम है उसके घर पे। उसकी बीवी अभी भी चूल्हे पर खाना बना रही थी, मीन्स अफोर्डेबल और क्लीन एनर्जी नहीं है। ठीक है, ये सब देखकर हमें पता चला कि उसके पास कोई अच्छा काम नहीं है, मीन्स डिसेंट वर्क नहीं उसके पास। बीवी चूल्हे पे खाना बना रही है, साफ सफाई नहीं है, मीन्स पैसे की तंगी है, डिसेंट वर्क नहीं है, मीन्स उसकी, उसके पास उसकी इकोनॉमी ग्रो नहीं की है अपनी। तो हमने उसको समझाया कि भाई तुम कुछ काम करो। तो हमारे समझाने के बाद वो काम ढूंढना स्टार्ट किया। तो उसको काम ढूंढना जब उसने स्टार्ट किया, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में जाना स्टार्ट किया जहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा था, तो उसको एक जॉब मिली। मीन्स उसको काम करना स्टार्ट किया, means industry, innovation and infrastructure. अब देखिए जब उसको जॉब मिली, जिसकी वजह से उसकी इकोनॉमिक सिचुएशन थोड़ी बेटर होना स्टार्ट हुई, और इसकी वजह से जो सोसाइटी में वो बाकी लोगों के अनइक्वल था वो थोड़ा कम हुआ, मीन्स इनइक्वालिटी रिड्यूस हुई ना हुई। तो देखिए ये जो दस गोल्स हैं, इन दस गोल्स को याद करने की यही ट्रिक है जो मैंने अपने आप को समझाई हुई है। देखिए आगे, आगे इलेवन से थर्टीन तक की ट्रिक को याद रखने के लिए आपको इस तरह से याद रखना है। देखिए हम जो सिटीज़ के लोग हैं, हम सिटीज़ के लोग रिसोर्सेज को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, खाने को कितना वेस्ट कर रहे हैं, बाइक लेके घूमते रहते हैं, गाड़ी लेके घूमते रहते हैं। सिटीज़ में लोग जो हैं काम कर रहे हैं वो गाड़ी पूल करके भी जा सकते हैं, बट वो इंडिविजुअल गाड़ी में जाते हैं। मीन्स हम रिसोर्सेज को इररिस्पॉन्सिबली कंज्यूम कर रहे हैं। तो इस इररिस्पॉन्सिबल यूज़ करने की वजह से क्या है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, और पोल्यूशन बढ़, पोल्यूशन का इंपैक्ट किससे बढ़ रहा है, क्लाइमेट पे पड़ रहा है। तो मीन्स हम सिटीज़ के लोग, means sustainable cities and communities, हम ये जो रिसोर्सेज है इनका इररिस्पॉन्सिबल कंजप्शन कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे क्लाइमेट पे इंपैक्ट पड़ रहा है। This is how you have to remember the trick from eleven to thirteen. उसके बाद फोर्टीन की आपको इतना याद रखना है, क्रिकेट में हम अपील करते हैं leg before wicket means L B W means life below water, और life on land means L O L, laugh out loud. और सिक्सटीन की ट्रिक मैं आपको इस तरह से बताता हूँ कि let us suppose आपको कोई फ्रेंड है and he tries to be funny, but आपको उसके जोक्स पे हंसी नहीं आती है, तो आप क्या कहते हो, यार क्या पीजेज पुअर जोक्स मार रहा है। Means P J, peace, justice और strong institution. This is what, this is how you have to understand the sixteenth trick. और देखिए सेवनटीन, सेवनटीन, सेवनटीन को कैसे याद रखना है इन सबको अचीव करने के लिए। ऐसा नहीं एक कंट्री इनको अचीव करे बाकी सबको बाकी सब ना करें तो इसकी वजह से इसकी वजह से क्लाइमेट पे तो कोई मेन डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं ना। तो मीन्स सबकी पार्टनरशिप ज़रूरी है। हर गोल को अगर अचीव करना है तो पार्टनरशिप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आई होप आपको ये ट्रिक्स याद हुई होंगी। और नेक्स्ट है इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स। देखिए कौन सी कंट्री कितना काम कर रही है इन गोल्स को अचीव करने के लिए और कहाँ कहाँ पे गैप रहे हुए हैं कि क्या वो ट्वेंटी थर्टी तक जो एजेंडा है उसको अचीव कर पाएंगे, तो किस एरिया पे प्रायोरिटी, किस एरिया को प्रायोरिटी रख के उस पर ज़्यादा फोकस करना है, इसके रिगार्डिंग जो कंट्रीज़ हैं इनको हेल्प करता है that is the sustainable development index. देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स कंट्री को ये हेल्प करता है कि कहाँ पे गैप रह चुके हैं, कि गोल्स को अचीव करने में कहाँ पे कमियाँ आ रही हैं और किस एरिया पे फोकस करना है, ये हेल्प करता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स। और इसको रिलीज करती है that is the sustainable development solution networks. अब देखिए ये हर साल अपना इंडेक्स सामने रखता है कि किस कंट्री ने कितना काम किया है Sustainable Development Goals को अचीव करने के लिए। तो इस चीज़ में 2019 में इंडिया का रैंक था 115 आउट ऑफ 162 कंट्रीज और 2020 में ये रैंक दो, दो लेवल नीचे जाके दैट इज़ 117 है। तो आया आपको ये सस्टेनेबल, आई होप आपको ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट और उसके गोल्स क्लियर हुए हों। Guys thank you so much, God bless you all.